एलो फ्रेंड्स, I am champion महिपल तो आज हम constructor के बारे में सीखने जा रहे हैं So, constructors क्या काम आते हैं constructors value को initialize करने के काम में आते हैं जब हम एक object को memory allocate करवाते हैं यह उसे initialize करते हैं तो यहाँ पर मैं एक example की help से एक constructor को किस तहां से use करते हैं आपको अप्ताने जा रहा हूं जो constructor होता है उसकी कोई return type नहीं होती और अगर हम वो constructor नाब नहीं तो implicitly जो compiler होता है वो constructor create करता है लेकिन उसमें कोई भी statement नहीं होती और जो constructor का नाम होता है वो class की name के same होता है तो यहां पर मैंने class 9x and then एक constructor x ओके तो इसका कोई भी return type नहीं है तो यह define करता है कि एक constructor है और इसका name भी class के name के same है तो इसके अंदर मैं सिरफ just x print करवा रहा हूं and then एक मैंने class 9 construct then main में मैंने क्या किया एक x का एक object नया small x and उसे memory allocate करवा गए और कुछ भी नहीं किया मैंने यहां पर कुछ भी print नहीं करवाया तो होगा क्या जब x को memory allocate होगी x का एक object बनेगा तो उस time पर यह constructor call होगा तो आईए run करके देखते हैं इसे जावा c construct.java and Java यहां पर देखिए अब x print होगा ओके तो यह है constructors के बारे में thank you very much